चलो मिस्टातना हूँ और आज हम आपके सामने एक नईा टॉपिक लेकर उपस्थित हुए हैं जिसका नाम है गुरुत्वा करशन ठीक है इसको बोलते हैं ग्रत्वा कर्षड तो इसके लिए सबसे पहले हमें भागोलिक रूप से किस चीज़ें ग्यात होनी चाहिए हमें पता होना चाहिए कि पड़ो बहुत ही इंट्रेस्टिंग चैप्टर है इतना बढ़िया है कि इस पूरे चैप्टर से ही हमारे पूरे फिजिक्स का जनम हुआ यूँ कहें जितने भी मॉडरन फिजिक्स है या क्वांटिकरन फिजिक्स है वो इसी से ही इसी के आधार परी उसकी उत्पत्ति हुई है सबसे पहले हम चर्चा करते हैं जैसे हम जानते हैं कि हमारे सौर मंडल के बारे में हम जानते हैं कि हमारा जो सौर मंडल है ठीक है क्य इसमें हमारा जो एक मुखिया है जिससे इनर्जी पूरी जनरेट होती है सूर मंडल को वो किसको मिलती है सूर्य से मिलती है सूर मंडल कहते हैं और हमारे सूर मंडल में सूर्य के साथ में क्या क्या है सूर्य है और प्लस आठ ग्रहे हैं पहले जो है 9 ग्रहे हुआ करते थे लेकिन सन 2006 में IAU के द्वारा प्लूटो जो है ग्रहे उसको हटा के बौने या छुतर ग्रहे में डाल दिया गया तो इस समय मौझूदा हालत में हमारे सूर मंडल में एक तो सूर्य है और दूसरा क्या है आठ ग्रहे हैं अब इन आठ ग्रहों को हम टर्म बाई टर्म लिखते हैं तो आठ ग्रहे कैसे हैं पहले है हमारा बुद्ध पहले नंबर पर कौन सा बच्चा बुद्ध है दूसरे नंबर पर क्या है सुक्र है पहले पर बुद्ध है दूसरे पर सुक्र है तीसरे पर बुद्ध सुक्र प् उनगत प्रत्वी माता है ना फिर मंगल है मंगल ही मंगल हो फिर अगला ग्राजपती है। spend ॥ भुद्ध सूक्रम्यमंगर ग्रासपती फिर सनी। हे फे अरूरव boxing बरूर और अंतमे बस नुमेन नेम्ब कायम था था उसको हम Pluto बोलते हैं English में चूंकि IAU 2006 के द्वारा इसको हटा दिया गया उसके हटाने के भी कारण है क्योंकि हम जानते हैं जो ग्रहे हैं किसी तारे के चारो और जो चक्र लगाता है उसको हम ग्रहे बोलते हैं ठीक है किसी तारे के चारो और जो परिक्रमन करता है उसको हम क्य काइदा ऐसा नहीं कि कोई भी ग्रहे आया उठाया और चक्र लगाने लगा उसके विन नियम है एक नियम क्या है कि जितने भी ग्रहे हैं उनके जो उपग्रहे हैं उनका आकार ग्रहे की तुल्ला में छोटा होना चाहिए दूसरा क्या है कि कोई भी ग्रहे अन्य किसी ग्रहे क कच्छा में डिस्टर्ब नहीं करेगा आखे लेकिन यम के साथ में क्या था यम जो था इसके जो यम के जो उपक ग्रहे थे वो कई-कई उपक ग्रहे तो वरुन से भी बड़े थे इस वज़े से पहला टॉपिक पहला तो यह हो गया दूसरा क्या है कि वो जो है क्रॉस करके व ठीके इए अच्छा बुद्ध को इंग्लिस में क्या क्यों कभी कभी क्या करता है कुस्ट्ण ऑं decipher बो इंग्लिस में पूछ लेता है जैसे तो इसकी इंग्लिस में पता हो नीच यह चाहिए तो अभू रहते है एं टीकर और चो तो बुद्धु को इंगलिस में क्या बोलते बच्चा मरकरी बोलते है ना मरकरी और इसको वीनस सुक्र को वीनस बोलते और यह हमारी प्यारी सी प्रत्वी इसको तो तो हम जानते ही हैं क्या बोलते बच्चा अर्थ उसके बाद मंगल मार्श मार्श फिर रास्पति जोपिट ठीक है उसके बाद सनी सनी को बोलते सेटर फिर यूरेनस यूरेनस फिर नेप्चिन और प्लूटो तो है नहीं है ठीक है इस तरीके से आप इसको पुरायाद करते हैं ये जो क्रम है ये सूर्ष से बढ़ती हुई दूरी का क्रम है सूर्ष से बढ़ती दूरी का क्रम है सूर्ष से बढ़ती दूरी का क्रम है इस प्रकार से ठीक है जैसे जैसे ऐसे बढ़ते चले जा रहे हैं वैसे वैसे है कि सबसे पहले सूर्ष के सबसे पास कौन सा वालग रहे है बुद्ध है फिर शुक्र है फिर प्रत कौंसा गग्रहे है वरुन गग्रहे मुझे है थो यह सी कोश्चन क्या बनेगा सूरी के सबसे निकटतम गग्रहे चलों बताओ सभी elk सूरु से सबसे निकर्टम ग्रहें कौन सा आ है न सूरे सबसे दूर ग्रहें सूरे के सबसे दूर दूर गरहे कौन सा है मौझूदा हालत में सौर मंडल में देखें तो सबसे दूर कौन सा है वरुन है ठीक है अच्छा प्रत्वी की बहन प्रत्वी को क्या बोलते है नीला गरहे किसको बोलते है बिच्चा नीला गरहे किसको बोलते है प्रतिवी को बोलते हैं ठीक है साथ में ही लाल ग्रहे किसको बोलते हैं लाल ग्रहे लाल ग्रहे बोलते मंगल को क्योंकि इस पर जो है मंगल जो है तुमारा मार्श है इसरो ने इस पर जो है मंगल हमारे दो मिशन मंगल हो चुके हैं ठीक है जिसमें हमने स्वरी एक बार लेकिन मंगल पर हम गए थे 2014 में तो ते 2013 में बेजा गया था जबकि पहुंचा था वो 2014 में ठीक मंगल पर मार्श पर यहां पर फेरस आकसाइड जाना पाया जाता है फेरस आकसाइड का जो कलर है वो कैसा होता है लाल होता है जिस वज़े से वो पूरा ग्रहे कैसा आए तुम्हारा मंगल मतलब लाल ग्रहे बोला जाता है ठीक है और ठीक है आगे भोर का तारा भोर का तारा ये कुछ उपनाम है जो बहुत पुछे जाते हैं भोर का तारा हुआ हुआ सांज का तारा हुआ सांज का तारा हुआ ये कौन है शुकर ठीक है शुकर को ही बोला जाता है कि शुकर है ठोय बोर का हुआ सांज का हुआ ये सारे के सारे हमारे किसके यूज हैं मंगल के लिए बुले जाते हैं ओके चलिए और कुछ कोश्चन लेते हैं इन ग्रहों में जो सबसे बड़ा जो ग्रहे है वो कौन सा ग्रहे है तो सबसे बड़ा ग्रहे आकार में सबसे बड़ा ग्रहे ठीक है ग्रहे ऐसे लिखा जाता है ये वाला जो हम यूज करते है प्लैनेट के लिए वो ये वाला ग्रहे है और जो ये ग्रहे जिसमें रिशे रिशी वाली लगती है वो वाला हूम लग जाता है जिसमें रिशे रिशी वाली मांतरा लग जाती है ठीक है तो सबसे बड़ा ग ही ठीक है सबसे बढ़ा रहे है यह और सबसे छोटा अपिशालूं रहे में सबसे छोटा रहा है वह कौन है सबसे चोटा रहे बुद्ध है कि है और सबसे गर्म ही रहे principal है कि सबसे कर्म रहे बुद्ध नहीं है कौन सा सुक्र है ठीक है सबसे ठंडा रहे कि सबसे ठंडा रहे सबसे ठंडा रहे है वरुर ठीक है और शनी सनी एक ऐसा ग्रह जो लेटा हुआ ग्रहे है तो यानि कि लेटा हुआ ग्रहे कौन सा है लेटा हुआ घ्रै लिखते जाओ फटाकस सभी लोग लेटा हुआ ग्रहे है सनी है और सनी के चार और वले ऐसी पाई जातीwashे बलों से गेरा हुआ जो है वा कौन साय सनी रहे है अच्छा Nummer रहे कि उसको भूलते हैं और ना को बोलते हैं और भी कुछ कोश्चन याद आएंगे तो फिर हम उनको डिस्कस याइस से और भी जो चीज रहे गई हो वह आप जली से कमेंट में टाइप कर दो फटाक से क्या क्या रहे गया गुरू जी यह पढ़ाने को छोड़ा जो भी रहे गया है ठीक है चल जली से नोट कर लो हो गया होगा आब आजाओं कि हमने रहसे संबंदित सवार मंदल से संबंदित कुछ बात थी जिनको अमने डिसकस कर लिया ठीक है अब थोड़ा आगे चलते हैं और अब हम हम हीडिंग डालेंगे की ग्रह क्या है और चाहिए क्या है चारो और चक्कर लगाते हैं क्या कहलाते हैं ग्रह कहलाते हैं ठीक है सिंपल सी एक लाइन में डेफिनिशन है वे वे आकासी ये पिंड वे आकासी ये पिंड जो जो सूरे के चारो और चक्कर या परिक्रमण करते हैं चकर को ही हम बोलते हैं क्या परिक्रमण करते हैं सूरे के चारो और क्या करते हैं परिक्रमण करते हैं ग्रह कहलाते हैं ग्रह कहलाते हैं ठीक है जितने भी ग्रहे हैं वो हमारे सूरे से ही तूटकर बने हुए हैं उच्छा वसन की वज़ए से ये सारे ग्रहे अत्यदिक ग्रेविटेशन अत्यदिक भार की वज़े से ये सारे ग्रहे इनका आकार कैसा है गोल है तूटे तो होंगे अलग-अलग सुरूपों में लेकिन अत्यदिक गृत्वा कर्ष्ण ग्रेविटेशन अत्यदिक भार की वज़े से ये कैसे है गोल है ठीक है इस तरीके से तो ये ग चारो और निश्चित कच्छाओं में परिक्रमा करते हैं परिक्रमा करते हैं ठीक है पहले पहले क्या हुआ जब खोजोज हुई तब इसके बारे में डिसाइड नहीं था कि पहले बैग्यानिकों ने ये कहा कि सूर मंडल में जो सूर्य है वो बिल्कुल बीचों बीच में इस्थित है बिल्कुल मद्यबाग में इस्थित है पहले बैग्यानिकों का कहना था कि जो प्रत्वी है मतलब जो सूर्य है जैसे यह हमारा सू होता कभी इसमें रुतुएं आती है कभी सर्धी होती कभी गर्मी होती है कभी ठंड होती है तो यह क्यूण है किस वज़े से जब खोज हुई जैसे जैसे बढ़ते गए जैसे समय बढ़ता गया फिर पता चला कि इस प्रकार से नहीं हमारा सौर मंडल जो है जिसमें जो ग्रहे हैं बैग्यानिक थे कैपलर उन्होंने अपने नियम दिये उनके बारे में भी हम चर्चा कर देख चरिंगे तो उन्होंने ये कह कि जितने भी ग्रहे हैं वो दीर्ग ब्रताकार कच्छा में दीर्ग ब्रताकार कच्छा में क्या कर रहे हैं परिक्रमण कर रहे हैं ठीक है यह हमारा इलिप्स है अगर आपने ट्वेल्थ में अगर आपने मैथ लिया होगा तो उसमें इलेवन्थ में टॉपिक आता है परब त्म होती है और एक स्थान पर दूरी कैसी होती है और यह चितने भी तुमारे ग्रहैं यह सोरी तो सूरी जो है इन दो focus में से किसी एक किनारे परिस्तित होता है यानि जब कोई भी सूरी के चार्य को तुरत चक्र लगाएगा तो वह एक समय पर सूरी के सबसे पास में रहेगा और एक समय में सूरी से सबसे अधिक दूरी पर रहेगा तो जब ग्रह यहां होता होगा तब उसको तब उस ग्रह पर क्या होती होगी गर्मी होती होगी क्योंकि वह सूरे के पास में आ यहां कहीं होंगे इस प्रकार से ठीक है इस वाली दूरी को हम बोलते हैं अपसौर और इस वाली दूरी को बोलते उपसौर अभी लिखा दूंगा इनके बारे में जब कैपलर के नियम के बारे में चर्चा करेंगे तब हम उस पॉइंट को डिसकस कर लेंगे तब तक के लिए हमने आपको एक समझा दिया एक बात समझा दी कि ग्रह क्या है प्रते ग्रह जो है सूरे के चारों और एक निश्चित कच्छाओं में परिक्रमा करते हैं और वो निश्चित कच्छा कौन सी है दीर ब्रत्ताकार कच्छा की रूप में परिक्रमा करते हैं इसको इरेज कर देते हैं इस प्रकार से तो यह तो ग्रह हो गया तुम्हारा अच्छा जब ग्रह हो गया तो हम इसके थोड़ी चर्चा और कर लेते हैं उपक ग्रह के बारे में और कर लेते हैं उपक ग्रह क्या होते हैं ठीक है चलिए उपक ग्रह वे आकासिये पिंड जो किसी घ्रह के चारो और चक्कर लगाते हैं क्या कहलाते हैं उपक्रए कहलाते हैं ठीक है बहुत सिंपल सी definition है एक ही sentence में जाएगी आप लोगों को क्या वे वे आकासिये पिंड वे आकासिये पिंड जो किसी ग्रहे के चारो और चक्कर लगाते हैं क्या कहलाते हैं उपक ग्रहें इंगलिस में satellite बोलते हैं उपक ग्रहे कहते नहीं है बोलो आएना बिल्कुल सही बात है बे आकासिय पिंड जो किसी गरहे के चारों चक्कर लगाते हैं क्या कहलाते हैं वो बग्र закры कहलाते हैं तो जैसे प्रतवी एक गरहे है प्रतवी के चारों चकर कौन लगाता है चंद्रमा जो है वो प्रत्वी के चंद्रमा प्रत्वी के चारो और चंद्रमा प्रत्वी के चारो और चकर लगाता है ठीक है चंद्रमा जो है वो क्या करता है प्रत्वी के चारो और चकर लगाता ठीक उसी प्रकार से जैसे जैसे ग्रहे हैं उनके अलग-अलग क्या होते हैं उपग्रहे होते हैं लेकिन एक मजे की बात तुमें बता है यहाँ पर क्या कि बुद्ध का कोई भी उपग्रहे नहीं होता बुद्ध और सुक्र ये दोनों का कोई उपग्रहे नहीं है कोई भी उ नहाता है प्रथवी का इक उपग्रे है ठीक है एक उपग्रे तो पूछा जाता है यह बहुत पूछाजा टाए ठीक है मंगल के दो lovol रहे हैं यह एक है Phobos Phobos और दूसरा है Demos ठीक है तो मंगल के कितने है दो पग रहे हैं ठीक वैसे ही ब्रासपती ब्रासपती जो की सबसे भारी ग्रहे है हमारे स्वार मंडल में सबसे बड़ा ग्रहे जो है वो कौन है ब्रासपती है ऐसा बोला जाता है कि प्रतवी पर जितने भी आकाशी उलका पिंड आपने देखे होंगे कि पहले ऐसा सुना होगा आप लोगे नहीं भी सुना होगा कि डाइनासओर पहले रहते थे प्रतवी पर लेकिन अब्बू नहीं है और डाइनासओर नस्ट हो गए थे उसका रेजन था कि एक भारी उलका पिंड जो है प्रत्वी पर बहुत ही तेजी से टकराया आके जिससे पूरी प्रत्वी पर उपस्थित उस समय जितने भी जीव जन्तु जानवर थे वो सब पूरे के पूरे क्या हो गए खतम हो गए इसको हमने पूरा मतलब उससे बोला जाता है कि तब उसे डाइनासौर का विलुपत हो गए वहां से खतम हो गए है ना तो जितने भी उलका उलका पिंड जब आते हैं तो वो प्रत्वी पर नहीं आपाते हैं उससे पहले ही चुकि जब वो आ रहे होते तो रास्ते में मिलता क क्या होगा जांदा होगा अब जब उसका भार जांदा है ब्रस्पती का तो वो जिसके पास में जितने भी उलका पिंड आते हैं तो वो इदर नहीं आ पाते हैं उससे पहले ही वो क्या कर लेता ट्रक कर लेता हर एक रहे का अपना एक ग्रेविटेशन फिल्ड होता है अपन तॉल्णा में जानता है तो वो निकल जाएगा उससे ठीक है? ऐसा करके तो ब्रसपती के 63 ब्रसपती के कितने उपग्रे हैं? ब्रसपती के उपग्रे 63 63 होते है जिनमें सबसे बड़ा जो उपग्रे है वो Ganymed सबसे बड़ा उपग्रे है वो गैनीमेड है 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 कि एन्यमेठ ठीक में चल compiled कि बैसे उसको रह impact और सब retard सबसllo реб2015 को सबसकिन युठ जा करें हैं को नोट कर लीजर यही पॉइंट जोchuss इसटार वाले थाके इनको फटाक से नोट तो यह थोड़ा जीस का कोर्शन भी तुमारा कवर कर देगा जो है ठीक है जाब लें फटाक से भाई हो गया होगा ठीक है चलो देखो भाई तो अब हम चर्चा करेंगे गुरुत्वा कर्षण की वाट इस ग्रेविटेशन क्वेस्चन मार्क है ना गुरुत्वा कर्षण क्या है यह डालेंगे गुरुत्वा कर्षण अगर तुम थोड़ा ध्यां से देखो तो यह नाम दो चीजों से मिलकर बना हुआ है एक बना हुआ है गुरुत्व प्लस आकर्षण यानि इस नाम को अगर हम तोड़ दे तो क्या हो जाएगा गुरुत्व प्लस आकर्षण आकर्षण है ना ब्रह्मांड में उपस्थित प्रतेक पिंड अन्य वस्तूओं को एक बल एक आकर्षण बल से अपनी और खीचता है जिसे हम बोलते हैं गुरुत्वा कर्षण यानि ब्रह्मांड में उपस्थित प्रतेक पिंड एक दूसरे को एक आकर्षण बल एक आकर्षण बल से आकर्षित करते हैं यह बल ही यह बल ही गुरुत्वा कर्षण बल कहलाता है यह बल ही गुरुत्वा कर्षण बल कहलाता है यह बल ही गुरुत्वा कर्षण बल कहलाता है ठीक है एक बैग्यानिक थे जिनका नाम था सर आईजेक न्यूटन अब इसी बात है उन्होंने फिजिक्स का निर्मार किया है उन्होंने ही फिजिक्स की बहुत चीजें जो मतलब नहीं उस समय खोजी कहीं थी, उन्हें खोज के और पूरा कल्कुलस बनाया, उन्हें के नाम पर जान्दा तर ये बोला जाता है कि न्यूटन ना होते तो फिजिक्स भी ना उता, इसका मतलब ये नहीं कि सारा फिजिक्स उन्होंने भनाया, लेकिन उसमें इनका बहुत महतु रहा, उसी की जितनी भी जाना से जाना थेयोरी है वो Newton Bava की ही है इसलिए मैं तो उनको Newton Bava कह के बुलाता हूं तीकए सर आईजेक Newton ने उनकी एक बुक थी तो उस बुक में सेटेलों में लिखा गया है उसमें लिखा है कि एक बार क्या होता है कि ये सेव के पेंड के नीचे बैठे होते हैं अचानक से कुछ वायो या कुछ प्रवाज चला होगा जिससे एक सेव का मतलब सेव के पेंड के नीचे बैठे होंगे तो वहां से उपर से एक सेव तूट के और नीचे गिरता है इनके उपर तो मतलब नार्मल सी बात है ये एक जो है वो नीचे ही क्यों गिरा अच्छा नॉर्मल विक्ति और वैग्यानिक को में डिफरेंस यह होता है कि नॉर्मल विक्ति जाना सोचता नहीं और हो गया तो हो गया जाके उन्होंने अपना एक नियम दिया और नियम देके यह बताया कि ग्रेविटेशन है क्या तब जाके कंफर्म हुआ जाके कि हां गुरुत्वा कर्शन नामक कोई चीज है फिर उन्होंने नियम दिया उस नियम को हम बोलते हैं न्यूटन का गुरुत्वा कर्शन नियम बह पर समानुपाती के बाद में दोनों पच्छों को बरावर करने के लिए एक कॉंस्टेंट टर्म की जरूरत पड़ती है वह इसा होना चाहिए जो हर एक नियम को फॉलो करे हर एक नियम में एकजिट बैठ जाए यह नहीं है कि ऐसे उठा लिया कोई भी कॉंस्टेंट और उसको यूज करने लग गए नहीं वो नियम अन्य सभी नियमों को फॉलो करता हो उस नियम के विफ्रीत ना जाए यह और ध्यान रखना होता है ठीक है चलो तो हब हम बताते हैं उनका नियम हेडिंग डालेंगे मुस्ट इंपोर्टेंट है बहुत ही जानदा इंपोर्टेंट है न्यूटन का गुरुत्वा कर्षण नियम न्यूटन का गुरुत्वा कर्षण नियम ठीक है क्या है नियम में ठीक है लिखेंगे इस नियम के अनुसार इस नियम के अनुसार जबी भी हम कोई भी नियम या परिवास आई तो आपको ट्वल्थ में पढ़ाई होगा इसमें कुछ जाना डेटिल में जानना नहीं है के बल हमको ये अपना एक्जाम के पॉइंट आप व्यू से चीज़ें को समझना है ना इस नियम के अनुसार किनी दो किनी दो बिंदू किनी दो बिंदू द्रब्यमानू किनी दो बिंदू द्रब्यमानू के बीच के बीच लगने वाला किनी दो बिंदू द्रब्यमानू के बीच लगने वाला आकरशन बल लगने वाला आकर्शन बल दोनो दोनो द्रब्यमानों के गुडनफल के लिखते चलेंगे भाई सभी लोग आलस कते ही नहीं करेंगे विल्कुल लिखते चलेंगे दोनो द्रब्यमानों के गुडनफल के अनुक्रमानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के बर्ग के बियुत क्रमानुपाती होता है अब यह आला में तुम्हें कुछ समझ नहीं आया होगा समझने वाले नों समझा होगा बाकी समने में पता नहीं क्या मास्टर पढ़ा रहा है सीदी सीबास समझो देखो एक लेंग्वेज में फस्ट नंबर यहां से निकलेगा F is proportional M1 या रुख जाओ रुख जा रुख जा देखो हमने यह कहा एक यह हमारा बिंदु द्रब्यमान है M1 इससे कुछ दूरी पर एक दूसरा द्रब्यमान रखा हुआ है M2 दोनों द्रब्यमानों के बीच की दूरी है वो दूरी कितनी है R है आर दूरी पर दोनों द्रब्यमान रखे हुए है तो अब इनके बीच में कुछ ना कुछ आकर्षन जनरेट हो जाएगा यह दोनों बल एक दूसरे को यह दोनों द्रब्यमान एक दूसरे को एक बल से खि प्रणफल की अनुक्रमानुपाती यह चिन जो तुम्हें दिख रहा है यह निशान इस निशान को हम बोलते हैं अनुक्रमानुपाती निशान को क्या बोलते बच्चा अनुक्रमानुपाती और इसी को कई-कई पैग्यानिक इसको अलग-अलग भासा में समानुपाती भी बो होगा अनुकरमान पाती का मतलब यह है इसका मतलब यह बिल्कुल भी नहीं है कि यह अनुकरमान पाती जो है वो बराबर का साइन है ऐसा बिल्कुल नहीं है F is equal to M1 M2 कर दो नहीं F is proportional M1 M2 मतलब F का मान जो है वो दोनों के दरबिमानों के गुणनफल के कैसे है अनुक्रमानुपाती है जितने दर्भमान बढ़ाते जाओगे उतनाई बल भी क्या होगा बढ़ता चला जाएगा अगर दर्भमान कम कर दोगे तो उनके बीच जो लग रहा है गुरुत्वा करस्वन बल वो भी क्या होता जाएगा कम होता चला जाएग तो एक तो यह हो गया, क्या, F is proportional, M1, M2, ओके, तता उनके बीच की जो दूरी है, उसका बर्ग करो, और व्युतक्रमानपाती कर दो, व्युतक्रमानपाती का मतलब, इन्वर्सी पर जैसे देखो, A, proportional B, और A, इन्वर्सी प्रिपोर्स्नल बन अपान B, मैं अलग से तुमें स जैसे यहाँ पर यह अनुक्रमानपाती का रोल कर रहा है, और यहाँ पर इसको व्युतक्रमानपाती का रोल बोलते हैं, इसका मतलब है, कि अगर आपने B के मान में ब्रद्धी करी, तो A का मान भी बढ़ जाएगा, और अगर B के मान में कमी करी, तो A का मान भी क्या हो अनुक्रमान पाती का मतलब सीधा विष्ट कर्मान पाती का मतलब उल्टा ठीक तो क्या हो जाएगा f is inversive proportional 1 upon r square square इस वज़ेश क्या क्योंकि बर्ग है इन दोनों समीकरण एक ये बना और एक समीकरण ये बना इन दोनों समीकरणों को सहयुक्त कर दो जब दोनों समीकरणों को सहयुक्त करोगे तो यहां पर एक रिजल्ट बनकर आएगा और वो रिजल्ट आएगा m1 m2 बटे r square ठीक है f is the proportional m1 m2 and also विष्ट कर्मान पाती को बोलते हैं inversive proportional है न वर्चे proportional r square जब हम इस proportional का sign हटाएंगे तो एक स्थरांक लेके आएंगे और यहां पर स्थरांक आता है जी तो m1 m2 ठीक है m1 m2 बटे r square ठीक है जहां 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 कैपिटल जी एक नियतांक है जहां कैपिटल जी एक नियतांक है जहां कैपिटल जी एक नियतांक है जिसका मान 6.67 गुणे 10 की घात माइनस 11 और न्यूटन मीटर स्क्वेर प्रती किलोग्राम स्क्वेर है ठीक है दुबारा से लिखे देर ध्यान से देखो सभी लोग कैपिटल जी का मान कितना है 6.67 दस की घात माइनस 11 फिर न्यूटन मीटर स्क्वेर प्रती किलोग्राम स्क्वेर ठीक है कहा जाता है कि इस जी के मान को खोजने के लिए न्यूटन ने बहुत संघर्ज किया और ये जी का मान खोजते खोजते उन्होंने प्रत्वी का गरित का जो सेकेंड पेपर है उसको मतलब निर्मार कर दिया पूरा कैलकुलिस का जो श्रे है वो किन के ओपर जाता है न्यूटन के ओपर ही जाता है ठीक है तो किन्ही दो बिंदुद रभेमानों के बीच लगने वाला जो आकर्षन बल लिधान रगना केवल आकर्षन बल होता है इसमें प्रतिकर्षन का कहीं भी नाम निशान नहीं है बैदुद बल जो है वो हमारा आकर्षन भी हो सकता है और प्रतिकर्षन भी हो सकता है जबकि गुरुत्वा कर्षन बल जो है वो सदै भी आकर्षन बल होता है ओके तो आई होप आज की क्लास आज के लिए इतना ही रखत साथ में अगर पसंद आई है क्लास तो लाइक दवा देंगे ठीक है और उम्मीद है आप लोग बढ़िया से त्यारी कर रहे होंगे और जबरदस तरीके से मेहनत कर रहे होंगे ठीक है तो हम कल फिर से इसी टाइम आपको मिल रहे हैं के आपको इस क्लास का अगला जो भाग है उसको लेकर कल हम इसी टाइम पर उपस्तित होंगे तब तक के लिए जैहिन